गाजीपूर जनपत के आगामी विधानसभा चुनाव में 375 विधानसभा सदर के लिए बस्पा प्रत्याशी राजकुमार सिंग गौतम ने अपना नामानकन जो सेट में दाखिल किया एक इंटरव्यू पत्रकारों ने पूछा कि आपकी आगामी योजना क्या है तो उन्हों ने कहा कि मेरे कार्यकाल में जो अधूरे कार्य रह गए हैं उनको पूरा करना तथा महामारी के बाद जो नौजवान बेरोजगार हो गए हैं उनको रोजगार उपलब्द कराना तथा गाजीपूर जनपत में एक विश्व विध्याले का स्थापना करना आगे उन्होंने बताया कि बसपा टीवी चैनल एवं समाचार पत्रों पर चुनाव नहीं लड़ती है वह धरातल पर चुनाव लड़ती है और इसका परिनाम मत करना के बाद स्पष्ट हो जाएगा और हमारा मुकाबला किसी से नहीं है पूर्व में भी विधायक रह चुके हैं और इन्होंने लिए भाबू जहां है जोटा ओक फूर्व किया है दूशलों से लोनी अग्यां है प्र चाहिक रहेंगे में अग यह अदर्विधास कार्यों को तुरंद प्रारंवकर्मा जो इंफा सच्चर से संबंदित है और करोना के बाद जो हिवाओं में बेरोज़ारी की हूर वो मांसित उसके विकलानता पर भी की तरफ अग्रसर है उसके दिशेज ध्यान देना नंद गंज की चीनी मिल प्रारंब कराना बेरोज़ार नौजमानों को रोज़ार का इंधिया और काजीपुर में एक बिश्विद्याले की अस्थापना और यह जो नया पुर्वांच लेक्षिक बना है उसके आसपास दोसो देर सो थेकड़ में एक और गूंगी आस्थान नया बना है आपको दर अमांकर किया गया है वहीं जो विपच्छी पार्टी याने सतारूर प अगर बस्पा कहीं लडाई में नहीं है तो फर्जी मुकद्मिर क्यों लगाए जा रहे हैं बस्ता के ऊपर दूसरी बात कि आप जब खुद जाते होंगे आप तो बहुत हर बात जानते हैं आप यह सवाल कियों उनके कहने पर पुछ रहे हैं तो इस सित्यां बहुत बहुत ब्लुमाैं आपका माना क्या ओपर फ़र्जी मुकद्मा किया गया है बिल्कुल मौखिक रूप से मना कर दिया जाता है कि नहीं देंगे और जब आप अपने घर की तरह से बहुत हना समाज पार्टी का वह कार्याले था विधान सभा का रेयाले और उसको मेरा कार्याले बत लगा हुआ है और भारती जंता पार्टी का प्रचार वहां सरयाम चल रहा है यह आप ही देख सकते हैं मेरे पास क्लिपिंग नहीं है उसके कोई रोक नहीं है तो आचार सहिंता का जो उलंगन का मामला है और एक हिसाब से फर्जी मना जाए है आपके हिसाब से मैं कह रहा हूं अबने विजहान सभाव अस्तर के कारियाले में भी वैनर लगाने की दिजाजत नहीं बहुजन समाज पार्टी एक राश्टी पार्टी आझ दो